चिंकी के आंगन में एक बहुत पुराना आम का पेड़ था। वो अक्सर जब भी परेशान होती थी तो उस आम के पेड़ के नीचे बैठकर उससे बातें करती थी। बेटा, अब मैं ज़्यादा दिनों की मेहमान नहीं हूँ, तो चिंकी का ध्यान रखने के लिए उसकी एक नई माँ को ले आ। तुझे तो वैसे ही अपने काम से समय नहीं मिलता, तो तेरे जाने के बाद कौन इसका ख्याल रखेगा? चिंकी के पैदा होने के कुछ दिनों बाद ही उसकी माँ का देहांत हो गया था, जिसके बाद उसकी दादी माँ ही हर समय उसका ख्याल रखती थी। लेकिन जब चिंकी चार साल की हुई तो एक जानलेवा बीमारी के कारण उसकी दादी माँ भी चल बसी और चिंकी का ध्यान रखने के लिए उसके पिता ने दूसरी शादी कर ली।
अनीता, मैं खेत में जा रहा हूं, तुम अच्छे से चिंकी का ध्यान रखना।
हाँ हाँ, आप चिंता मत कीजिए, आप निश्चिंत होकर खेत में जाइए, मैं चिंकी का खूब अच्छे से ध्यान रखूंगी। अशोक हर रोज चिंकी को अनीता के भरोसे छोड़कर खेत में चला जाता। अशोक के सामने अनीता चिंकी के साथ खूब अच्छा व्यवहार करती, लेकिन उसके जाते ही वो पीछे से चिंकी से घर का सारा काम करवाती और उसकी छोटी छोटी गलतियों पर उसे मारती पीटती। वो चिंकी को हमेशा डरा कर रखती थी, जिस वजह से चिंकी अपने पिता को भी कुछ नहीं बताती। धीरे धीरे समय बीता और अनीता ने एक बेटी को जन्म दिया। कुछ सालों में वो भी बड़ी हुई और चिंकी के प्रति उसका स्वभाव भी बहुत बुरा रहने लगा।
राखी बेटा, जरा मेरे लिए एक कप बढ़िया सी चाय तो बना दे।
पापा, आप चिंकी को कह दीजिए ना, मेरा अभी चाय बनाने का बिल्कुल मन नहीं है।
बेटा, चिंकी तो पहले से ही घर में पोछा लगा रही है, जा तू जाकर चाय बना दे।
अरे क्या दिक्कत है आपको? जब वो कह रही है कि उसका चाय बनाने का मन नहीं है तो क्यों उसके पीछे पड़ रहे हो? और वो महारानी कहाँ है? चिंकी, ओ चिंकी! अनीता की आवाज सुनकर चिंकी पोछा छोड़कर दौड़ती हुई आती है। क्या हुआ माँ? माँ की बच्ची, इतने देर से तू क्या कर रही है? तेरे पापा कब से चाय चाय चिल्ला रहे हैं, तुझे सुनाई नहीं देता क्या? माँ, वो मैं घर में पोछा लगा रही थी। तो पोछा लगाने में दस घंटे लगते हैं क्या? बस एक इस पोछे को लेकर बैठ जाएगी और पूरे दिन अपने पोछे का गाना गाती रहेगी।
अनीता, ये तुम चिंकी से किस तरह से बात कर रही हो? उसने कहा ना वो पोछा लगा रही थी, और राखी भी तो यहाँ खाली ही बैठी थी। अगर वो मेरे लिए चाय बना देती तो इसमें कौन सी आफत आ जाती? क्या मैं उसका पिता नहीं हूं?
मेरी बेटी की तुलना अपनी इस बेटी से मत करिए। मेरी बेटी थोड़ी देर खाली क्या बैठ गई, आपको उससे इतनी परेशानी हो गई? आपको हमसे इतनी ही दिक्कत है तो बता दीजिए, हम अभी इस घर को छोड़कर चले जाएंगे, फिर रहना अपने इस घर में अपनी इस बेटी के साथ।
बस कीजिए आप सब, एक चाय के लिए घर में घमासान शुरू कर दिया है। आप रुकिए पापा, मैं अभी आपके लिए चाय बनाकर लाती हूँ। चिंकी बेचारी लड़ाई के डर से किसी को कुछ भी नहीं कहती थी। त्योहारों के दिन थे, तभी उसके पिताजी उन तीनों के लिए नए कपड़े लेकर आए।
चिंकी, राखी, अनीता, जल्दी आओ, मैं तुम तीनों के लिए नए कपड़े लेकर आया हूं।
आपने तो मेरे मन की बात पढ़ ली पापा, मैं कब से इन नए कपड़ों का ही इंतजार कर रही थी। जरा दिखाइए तो आप हमारे लिए क्या लेकर आए हैं।
ये लो, तुम्हारे लिए तो मैं बनारसी साड़ी लेकर आया हूं, और राखी बेटा तुम्हारे लिए ये सूट। चिंकी ये ले, मैं तेरे लिए भी ये सूट लेकर आया हूं।
चिंकी अपने हाथ में नया सूट पकड़ती ही है कि तभी राखी कहती है, चिंकी तेरा सूट तो बहुत ही सुंदर है, मेरे सूट का रंग तो फीका सा है, तेरा सूट तो एकदम मस्त, बिल्कुल चटकीला है। अगर तुम्हें मेरा सूट अच्छा लग रहा है तो तुम इसे ले लो, मैं तुम्हारा वाला सूट पहन लूंगी। सच कहूँ तो मुझे ये दोनों ही सूट अच्छे लग रहे हैं। तुम एक काम करो, तुम अपना सूट भी मुझे ही दे दो। वैसे भी तुम नए कपड़े पहनकर क्या करोगी, तुम मेरा कोई पुराना सूट पहन लेना। चाहे नया पहनो या पुराना, तुम दोनों कपड़ों में ही एक जैसी लगोगी। ऐसा कहते हुए राखी चिंकी के हाथ से उसका नया सूट ले लेती है। ये देखकर अशोक को बहुत गुस्सा आता है।
भला ये क्या बदतमीजी है राखी?
इसमें बदतमीजी कैसी पापा, एक सूट ही तो लिया है मैंने इसका, इसमें कौन सी आफत आ गई?
बहुत हो गया राखी, जब मैं तुम सबके लिए नए कपड़े लेकर आया हूं तो चिंकी इस नए सूट के बदले त्योहार पर पुराने कपड़े क्यों पहनेगी?
हद हो गई, एक सूट के लिए आपने मुझे इतनी बातें सुना दी। नहीं पहनना मुझे कोई सूट वूट, ये लो तुम्हारा सूट, और अब तो मुझे ये सूट भी नहीं चाहिए। राखी गुस्से में उन दोनों सूटों को वहीं फेंक कर अपने कमरे में चली जाती है और अनीता चिंकी को खरी खोटी सुनाना शुरू कर देती है। मिल गया तुझे चैन, मेरी बेटी का मूड खराब करके। तुम दोनों बाप बेटी का बस चले तो मेरी बेटी को सांस भी ना लेने दो।
ये तुम क्या बकवास कर रही हो अनीता, तुमने देखा नहीं राखी का व्यवहार?
बस मुझे आपकी कोई बात नहीं सुननी, बेचारी मेरी फूल सी बच्ची को उदास कर दिया। पापा, अगर राखी को ये दोनों सूट पसंद है तो उसे ले लेने दीजिए ना। कोई बात नहीं, इन सूटों को मैं पहनूं या राखी पहने, क्या फर्क पड़ता है। चिंकी उन दोनों सूटों को उठाकर राखी के पास जाती है और वो दोनों सूट उसे दे देती है। राखी, तुम पापा की बातों का बुरा मत मानो। तुम्हें अगर ये दोनों सूट पसंद है तो इन्हें तुम रख लो, मैं तुम्हारा कोई पुराना सूट पहन लूंगी।
राखी मुंह बनाकर उससे वो दोनों सूट ले लेती है। वो हमेशा चिंकी के साथ ऐसा ही करती थी। उसके पिता चिंकी के लिए जो भी चीज़ लेकर आते थे वो हमेशा उसे किसी ना किसी तरह चिंकी से ले ही लिया करती थी। ऐसे ही कुछ दिनों बाद चिंकी की शादी के लिए एक बहुत अच्छा रिश्ता आया, लेकिन उस दिन अशोक के काका जी का देहांत हो गया, जिस वजह से उसे तत्काल ही गांव जाना पड़ा। उसके पीछे से अनीता ने चिंकी को एक वेस्टर्न ड्रेस पहनाकर लड़के वालों के सामने बैठा दिया और अपनी बेटी राखी को एक सुंदर सा सूट पहनाकर बैठाया।
बेटा, तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हें आज इन कपड़ों की बजाय अपनी छोटी बहन की तरह कोई अच्छा सा सूट पहनना चाहिए था? ये तुमने किस तरह के कपड़े पहने हैं?
वो क्या है ना, हमारी चिंकी को सूट सलवार पहनने की आदत नहीं है, वो हमेशा वेस्टर्न कपड़े ही पहनती है।
वो जो भी हो, लेकिन रिश्ते वालों के सामने तो आपकी बेटी को थोड़ी अदब से कपड़े पहनने चाहिए थे। देखिए तो ये कितनी शॉर्ट ड्रेस पहनी है इसने। इससे अच्छी तो हमें आपकी छोटी बेटी लगती है, कम से कम उसे कपड़े पहनने की तमीज़ तो है। जी, मेरी राखी तो बचपन से ही संस्कारी है, दोनों को देख के कोई कहता ही नहीं है कि दोनों बहनें हैं। बहन जी, हम देखने को तो आपकी बड़ी बेटी को आए थे, लेकिन हमें आपकी छोटी बेटी पसंद आई है, इसलिए हम अपने लड़के के साथ आपकी छोटी बेटी का रिश्ता तय करना चाहते हैं। अगर आपको भी मंजूर है तो हम ये रिश्ता पक्का कर देते हैं।
मधु के मुंह से ये बात सुनकर अनीता तुरंत अपनी बेटी राखी के लिए उस रिश्ते के लिए हाँ कर देती है। अनीता की वजह से वो लोग चिंकी का रिश्ता ठुकरा देते हैं, जिस वजह से चिंकी को बहुत दुख होता है और वह अपने आंगन में लगे आम के पेड़ के नीचे बैठकर रोने लगती है।
माँ क्यों हमेशा मेरे साथ ऐसा करती है? आज मेरी शादी का रिश्ता भी उन्होंने जानबूझकर तुड़वा दिया। मेरी आज तक की जिंदगी भले ही जैसी भी थी, लेकिन अगर एक अच्छे घर में मेरी शादी हो जाती तो कम से कम मेरी आगे की जिंदगी तो संवर जाती। अगर आज मेरी सगी माँ जिंदा होती तो वो मेरे साथ कभी ऐसा नहीं होने देती। वो तो मेरे लिए किसी राजकुमार जैसे लड़के को ढूंढ कर लेकर आती।
ये कहते हुए चिंकी की आंखों से आंसू गिरने लगते हैं कि तभी उनके आंगन में लगे आम के पेड़ से एक आम टूटकर उसके पास आकर गिरता है।
मैं तुम्हारा दुख समझ सकता हूँ चिंकी, तुम इस तरह अपनी प्यारी आंखों से इन आंसुओं को मत बहाओ, प्लीज चुप हो जाओ।
अरे तुम तो एक आम हो, तो भला तुम मुझसे बात कैसे कर सकते हो?
मैं कोई मामूली आम नहीं हूँ चिंकी, बल्कि एक jadui aam हूँ। मैं एक ऋषि के श्राप के कारण एक jadui aam बन गया। जिस दिन मेरा ये श्राप टूट जाएगा उस दिन मैं अपने असली रूप में आ जाऊंगा।
कैसा श्राप? और तुम्हारा ये श्राप कैसे खत्म होगा?
मुझे ये श्राप कैसे मिला वो तो बहुत लंबी कहानी है, उसे मैं तुम्हें कभी फुर्सत में सुनाऊंगा। लेकिन मेरा श्राप बस उसी इंसान के हाथों से टूट सकता है जिसने कभी किसी का बुरा ना किया हो, यहां तक कि कभी किसी के बारे में बुरा सोचा भी ना हो।
बाप रे बाप, आज के इस कलयुग में तुम्हें इतना सच्चा और अच्छा इंसान कहाँ से मिलेगा?
हो सकता है कि वो सच्ची और अच्छी इंसान तुम ही हो।
मैं?
हाँ तुम। मैं तुम्हें इतने सालों से देखता आ रहा हूं, तुम कभी किसी के साथ बुरा बर्ताव नहीं करती और ना ही किसी के बारे में बुरा सोचती हो। तुम मुझे छू कर देखो, क्या पता तुम्हारे छूने से मेरा ये श्राप टूट जाए।
jadui aam के कहने पर चिंकी उसे अपने दोनों हाथों से छूती है। तभी उस आम के अंदर से एक बहुत तेज सुनहरी रोशनी निकलती है और वो jadui aam एक सुंदर राजकुमार में बदल जाता है। उस राजकुमार को देखते ही चिंकी उस पर मोहित हो जाती है। jadui aam, तुम तो एक बहुत ही सुंदर राजकुमार बन गए।
तुमने सालों से मिले उस श्राप से मुझे मुक्त कर दिया चिंकी। ये मेरा असली रूप है। तुम सच में एक बहुत नेक दिल इंसान हो। अगर तुम नहीं होती तो मुझे इस श्राप से कभी मुक्ति नहीं मिलती। तुम मुझे बहुत अच्छी लगी। क्या तुम मुझसे शादी करोगी?
श, शादी?
हाँ बोलो, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? मैं तुमसे वादा करता हूं कि मैं तुम्हें दुनिया की सारी खुशियां दूंगा और कभी तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं आने दूंगा।
तुमसे शादी करने का फैसला मैं ऐसे ही नहीं ले सकती। शादी के लिए हमें मेरे पापा से बात करनी होगी। इसके बाद सुंदर राजकुमार चिंकी के पिता से शादी के लिए उसका हाथ मांगता है। चिंकी के पापा भी खुशी खुशी उनकी शादी के लिए हाँ कर देते हैं। जिसके बाद चिंकी राजकुमार से शादी करके हमेशा के लिए उसके साथ चली जाती है और वो दोनों अपने आगे की जिंदगी बहुत ही खुशी खुशी बिताते हैं। एक बेवकूफ टिंडा रहा करता था जिसको सही गलत में फर्क करना आता ही नहीं था और वो हद से ज्यादा अच्छा बनने की कोशिश करता था। ऐसे ही एक दिन टिंडे की माँ टिंडे को गुस्से में खूब खरी खोटी सुना रही थी। क्यों रे टिंडे, कल रात कहाँ था तू? सच सच बता दे, तेरे लिए यही अच्छा होगा, वरना तुझे तो मालूम है कि मैं गुस्से में कितना मारती हूँ।
माँ, मैं वो बस अपने दोस्तों के साथ था।
अभी भी मौका है, झूठ मत बोल, वरना तेरे लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होगा।
माँ, दरअसल बात यह है कि मेरा एक दोस्त है बैंगन, उसे अपनी गर्लफ्रेंड टमाटर से मिलना था, इसीलिए मैं उनके साथ गया था।
अरे अगर उसे अपनी गर्लफ्रेंड से मिलना ही था तो तू क्यों उनके बीच में था? और तुझे बड़ा शौक है ना लैला मजनू की फिल्म बनाने का। रुक तू, आज तेरी अच्छे से खबर लेती हूँ।
नहीं नहीं, मैं आपसे वादा करता हूँ, अब मैं कभी उन दोनों को मिलवाने नहीं ले जाऊंगा।
नहीं नहीं, तेरे को फिल्म का प्रोड्यूसर बनना है ना। आज तुझे रामपाल बना के नहीं छोड़ा तो मैं भी तेरी माँ नहीं। बेचारा टिंडा हमेशा की तरह अपनी माँ से हर बात पे मार खाता रहता था। उसकी माँ अक्सर जिस काम को करने से मना करती, वो अक्सर वही काम करता। ऐसे ही बेचारा अपनी माँ से बहुत मार खाता है। उसकी माँ उसे मार पीट कर घर से भगा देती है। टिंडा रोता हुआ घर से बाहर आ जाता है। तभी उसका दोस्त बैंगन वहां आता है और कहता है,
अरे क्या बात है टिंडे, आज तो इतना लाल क्यों है? अरे टमाटर मेरी गर्लफ्रेंड है और लाल तू हो रहा है, क्या बात है, जरा मुझे भी बता। यार मुझे एक बात समझ में नहीं आती, मैं सच में बेवकूफ हूं क्या? <laughs> नहीं यार, किसने बोला कि तू बेवकूफ है? अरे तू तो बेवकूफों का सरदार है। अरे भाई तू भी मेरा मजाक बना ले, हर कोई मुझे बेवकूफ बोलता है, बल्कि मैं तो सबकी मदद करता हूं, उसके बाद भी मुझे ही बेवकूफ कहा जाता है। अरे तू सबकी मदद करता है इसीलिए तू बेवकूफ है। क्या मतलब है तेरा? अरे भाई मजाक कर रहा हूं। अच्छा यार, वो मैं जरा अपनी गर्लफ्रेंड को डेट पर ले जा रहा हूं, मेरी माँ ने मुझे मार्केट से सब्जी लाने को कहा है, तो तू मार्केट जाके सब्जी ले आ, तब तक मैं तेरी भाभी को घुमा फिरा कर ले आऊंगा। अच्छा ठीक है भाई, तू जा, मैं तेरा काम कर दूंगा।
बेवकूफ टिंडा अपना काम छोड़कर बैंगन के लिए सब्जी लेने चला जाता है। ऐसे ही टिंडा रात को घर देरी से आता है, जिस पे टिंडे के माता पिता बहुत गुस्सा थे। क्या हुआ टिंडे, कल की मार भूल गया है क्या? अरे तुझे कितना भी मार लो, लेकिन तुझे कभी अकल नहीं आएगी।
माँ मुझे माफ करना, दरअसल मेरे दोस्त बैंगन को अपनी गर्लफ्रेंड टमाटर को डेट पर ले जाना था ना, इसीलिए मैं उसके घर की सब्जी लेने गया था।
सच में जैसा बाप है वैसा ही बेटा। अरे लोग तुझे बेवकूफ बनाकर अपना काम निकलवाते हैं और तू बेवकूफों की तरह अपने काम को छोड़कर दूसरे के काम को करने लगता है। एक दिन इसी चक्कर में तू बहुत पीटेगा।
हाँ बेटा, जैसे तेरी माँ मुझे बेवकूफ बनाकर घर का सारा काम करवा लेती है, वैसे ही लोग तुझे बेवकूफ बनाते हैं।
देखो जी, ज्यादा चेच उपड़ की ना मेरे सामने तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
बेचारा टिंडा, उसका ऐसा कोई दिन नहीं था जब उसे लोगों की खरी खोटी सुनने को न मिले। ऐसे ही एक दिन टिंडा अपने घर के बाहर घूम रहा था, तभी वहां बैंगन आता है और टिंडे से कहता है,
अरे टिंडे, मुझे तेरी जरूरत है। कल जब मैं डेट पर गया था वहां तेरी भाभी को कुछ आलुओं ने छेड़ दिया था। आज हमें उन आलुओं को अच्छे से मजा चखाना है। नहीं नहीं भाई, मैं नहीं जाऊंगा। क्यों? क्यों नहीं जाएगा? यही तेरी दोस्ती है क्या? नहीं बैंगन, मेरी माँ ने मुझे मना किया है किसी भी लफड़े में पड़ने के लिए। दुश्मन न करे दोस्त ने वो काम किया है, उम्र भर का गम हमें इनाम दिया है। अरे टिंडे, मुझे तुझसे ये उम्मीद नहीं थी मेरे भाई, मैंने तुझे अपना छोटा भाई समझा था।
बेचारा टिंडा बैंगन को ऐसे उदास देखकर उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था।
बैंगन, तू बिल्कुल भी चिंता मत कर, मैं तेरे साथ चलने के लिए तैयार हूँ। बस मेरी माँ को पता न लगे इसके बारे में, वरना वो मुझे बहुत मारेगी। ठीक है, तू बिल्कुल भी टेंशन मत ले, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि इस बारे में तेरी मम्मी को कुछ भी पता ना लगे। लेकिन अभी तू मेरे साथ चल, मुझे तेरी बहुत जरूरत है टिंडे।
बैंगन और टिंडा दोनों मिलकर आलूओं के पास जाते हैं। वो दोनों देखते हैं कि तीन चार आलू एक साथ मिलकर युद्ध करने के लिए खड़े हैं। तो वहीं टिंडा आलू से कहता है,
क्यों भाई, तेरी इतनी हिम्मत कि तूने हमारी होने वाली भाभी को छेड़ा? तुझे अभी मालूम नहीं है कि मैं कौन हूं। अरे हमें जानना भी नहीं है कि तू कौन है, क्योंकि तेरे चर्चे तो हर जगह फैले हुए हैं। तुझे बेवकूफ टिंडा कहकर बुलाते हैं ना लोग। <laughs> ये तो लोगों की गलतफहमी है कि वो मुझे बेवकूफ कहते हैं, वरना मेरी हकीकत जो एक बार जान जाता है वो दोबारा कभी मुझसे बात नहीं करता। हाँ, तभी तो लोग तुझे बेवकूफ कहते हैं, क्योंकि उन्हें तेरी हकीकत जानने के बाद पता लग जाता है कि तू कितना बेवकूफ है, इसीलिए दोबारा तुझसे बात ही नहीं करते। टिंडे, तू कुछ करता क्यों नहीं? ऐसे तो ये हमारी इंसल्ट करता रहेगा और हम यहाँ चुपचाप खड़े उनकी शक्ल देखते रहेंगे। देखो, मैं तुम्हें लास्ट वार्निंग दे रहा हूँ, आगे से कभी हमारी भाभी को मत छेड़ना, वरना तेरे लिए अच्छा नहीं होगा। देख, मैं भी तुझे बता रहा हूँ कि दोबारा कभी टमाटर के साथ घूमने की कोशिश मत करना, वो मेरी है और मेरी ही रहेगी। टिंडे, तू कुछ बोलता क्यों नहीं? ये तेरी भाभी को अपना बना रहा है। लगता है तू ऐसे नहीं मानेगा आलू। रुक जा, आज तो आर या पार होकर ही रहेगा।
बैंगन बार बार टिंडे को लड़ाई करने के लिए उकसाने लगता है। बेचारा टिंडा दोस्ती की आड़ में आकर आलू से लड़ाई कर लेता है।
आलू और टिंडे के बीच घमासान युद्ध हो जाता है। धीरे धीरे उनकी लड़ाई बढ़ती जाती है। तो वहीं लड़ाई देखकर बैंगन टिंडे को अकेला छोड़कर वहां से भाग जाता है और बेचारा टिंडा अकेला आलू से पिट रहा था।
बेवकूफ कहीं का। अरे तेरी मेरी तो कोई लड़ाई भी नहीं थी, तू तो बिना बात के मुझसे पिटा है। आइंदा कभी दूसरे के लफड़े में घुसने की कोशिश मत करना, वरना इससे दुगना मारूंगा तुझे।
बेचारा टिंडा अधमरा होकर पड़ा हुआ था। टिंडे की मां को टिंडे की बहुत ज्यादा चिंता हो रही थी। सुबह से शाम हो जाती है लेकिन टिंडा घर नहीं आता। ऐसे ही अगले दिन टिंडा अपने घर आता है। टिंडे की हालत देखकर उसकी मां समझ जाती है कि टिंडा फिर से मार खाकर आया है। अब बता दे सच सच, कहाँ था तू और तेरी ये हालत किसने की है?
माँ, दरअसल बात यह है कि बैंगन की जो गर्लफ्रेंड है टमाटर, उसे कुछ आलुओं ने छेड़ दिया था। बस इसीलिए मैं बैंगन के साथ आलू से लड़ाई करने के लिए गया था और उन आलुओं ने मुझे बहुत मारा।
और तेरा दोस्त बैंगन क्या कर रहा था?
माँ, मुझे आज अपने किए पर बहुत पछतावा हो रहा है कि मैंने जिसके लिए लड़ाई की वो मुझे बीच लड़ाई में छोड़कर ही भाग गया।
देखा, इसीलिए मैं तुझे समझाती थी कि सही गलत में परख करना कितना जरूरी है। हर कोई तुझे बेवकूफ बनाकर अपना काम निकलवा लेता है, लेकिन तू कभी भी अपने दिमाग का इस्तेमाल ही नहीं करता।
लेकिन माँ, बैंगन मेरा सच्चा दोस्त है।
नहीं बेटा, बैंगन तेरा सच्चा दोस्त नहीं है, बल्कि वो तुझे बस इस्तेमाल करता था ताकि तू उसके बुरे वक्त में और उसके छोटे मोटे काम में उसका साथ दे। मतलब के लिए उसने तुझसे दोस्ती की है।
नहीं माँ, ऐसा नहीं हो सकता है कि बैंगन उस वक्त लड़ाई देखकर डर गया हो और वहां से भाग गया हो।
इसे ही कहते हैं बेवकूफ। इतना सब कुछ होने के बावजूद तू सही गलत को समझ ही नहीं पा रहा है। अच्छा एक काम कर, अब मैं जैसा जैसा कहती हूँ तू वैसा वैसा ही करता रह, तब तुझे खुद ही पता चल जाएगा कि बैंगन तेरा सच्चा दोस्त है या नहीं।
लेकिन माँ, ये सब कैसे होगा?
अरे मैं तेरी माँ हूँ, तेरी तरह बेवकूफ नहीं हूँ। जैसे कहती हूँ वैसा कर, अपने आप तुझे पता चल जाएगा। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। बैंगन और टिंडे में कोई बातचीत नहीं थी। एक दिन अचानक बैंगन टिंडे के पास आता है और कहता है,
टिंडे, मुझे तेरी मदद की जरूरत है। इस बार फिर से कुछ लोगों से मेरी लड़ाई हो गई है और मैं अकेले उन लोगों का सामना नहीं कर सकता हूँ। मुझे तेरी जरूरत है मेरे दोस्त। अरे बैंगन, मुझे भी तेरी जरूरत है। दरअसल मेरी भी लड़ाई हो गई है किसी से और मैं भी अकेले उनका सामना नहीं कर पा रहा हूँ, इसीलिए मुझे तेरी जरूरत है और अभी तुझे मेरे साथ चलना होगा।
टिंडे की बात सुनकर बैंगन थोड़ा सा कतराने लगता है और कहता है,
अरे टिंडे, तू ये कैसी बात कर रहा है? तुझे तो पता ही है कि मुझे लड़ाई झगड़े से कितना डर लगता है, और वैसे भी तू अपनी लड़ाई खुद देख। ठीक है, जब मैं अपनी लड़ाई खुद देखूंगा तो तू भी अपनी लड़ाई खुद देख ले। तुझे क्या लगता है कि तू बार बार मुझे बेवकूफ बनाता रहेगा और मैं तेरी बातों में आता रहूंगा? सही कहा था मेरी माँ ने, तू सिर्फ मतलब के लिए ही मुझसे दोस्ती रखता है, और जब तेरा मतलब खत्म तब हमारी दोस्ती खत्म। अरे टिंडे में इतनी अकल कहाँ से आ गई? इतनी समझदारी वाली बातें कहाँ से कर रहा है? यहाँ कुछ तो करना पड़ेगा। देख, अब मुझे तुझसे कोई बात नहीं करनी है। अरे टिंडे, तू कैसी बातें कर रहा है? तू मेरा बेस्ट फ्रेंड है और तेरे लिए मैं सब कुछ कर सकता हूँ, लेकिन मैं तेरे लिए लड़ाई नहीं कर सकता। अरे अब मुझे तेरी कोई जरूरत नहीं है, तू जा यहां से।
टिंडा बार बार यही कह रहा था, जिसके बाद बैंगन को गुस्सा आ जाता है और बैंगन कहता है,
हाँ तो ठीक है, मुझे भी तेरी कोई जरूरत नहीं है। अरे तेरे जैसे बेवकूफ को कौन अपना दोस्त बनाएगा? मैं तो सिर्फ और सिर्फ अपने मतलब के लिए तेरा दोस्त बना था, और सच में तू बेवकूफ मेरे बहुत काम आता था। बाकी अब मुझे भी तुझसे कोई मतलब नहीं।
इतना बोलकर बैंगन वहां से चला जाता है। बैंगन की बात से टिंडा बहुत दुखी होता है। तभी टिंडे की माँ उसे बहुत समझाती है और कहती है, देख लिया बेटा, लोग अपने मतलब के लिए कितने ज्यादा स्वार्थी हो जाते हैं, इसलिए हमें हमेशा सूझबूझ से काम लेना चाहिए। वो बैंगन हमेशा तेरा इस्तेमाल करता था, अब से तू हमेशा सोच समझ कर ही दोस्त बनाएगा। टिंडे को अपनी माँ की बात समझ में आ जाती है कि हद से ज्यादा अच्छा बनना भी अच्छा नहीं होता।